प्रियासत भर में इंटर्मिडिट के एक्जामनेशन चल रहे हैं पहले साल और दूसरे साल दोनों के लिए और टिम्रिस के 204 इदारे यहने के जुनियर कालेजे जो हैं वहां के सारे तुल्बा लड़के लड़कें सब एक्जामनेशन ले रहे हैं और तकरीबँन सारे पर बाखी है, या Humanities का हो या Sciences का, तो एक अच्छी बात यह है कि जहां भी जिस Examination Center को भी जाके देखें, वहां हमारे तुलबा यही बोल रहे हैं कि इनकी अच्छी तरवियत हुई थी और exams अच्छा लिखें हैं और अच्छे marks आने का भी इनका नात है और इनका expectation भी है, अब इसके बाद में भी आगे पढ़ना चाह रहे हैं और डिगरी करने वाले हैं या MSET नीट एग्जाम्स लेने के लिए भी इनकी तायारी तरवियत हुई है, मैं समझता हूं कि बहुत सारे तुलबा हमारे टिमरी से जो बाहर निकल के आ रहे हैं, यह फ्री सीट्स हासिल करने म कामियाब होंगे, और टिमरी से साथ और उनके जो टीचिंग स्टाफ है स्कूल्स में, कॉलेजेस में, इनके साथ तो इनका रापता बना रहेगा, इनका गाइडेंस हमेशा मिलती रहेगी, और विकेशन्स में भी एक अफी तायारी करने की एक अहत के साथ बच्चे बाहर पर नहीं जा रहे हैं, मैं संभता होंकि अच्छी तरह तायरी करके जो फर्स्ट एर के स्टूडेंट से इसक्ट एर में जल से जल पिर आएंगे हमारे इदारों में, और सेकंड एर जो बहुत ही इंपोर्टेंट होता है इनके जिन्दगी में, उसको अच्छी तरह से फिर क Second year complete कर रहे हैं, उनको हम लोग टिमरिस के जानिब से, जो भी complete exams हैं को ग्रैजिवेशन में जाने के लिए या प्रोफेशनल कोर्सेस में जाने के लिए उनकी तैयारी में कोई कासर बाखी नहीं रखेंगे, इनको जितना भी support करना है, तावन देना है, वो ज़रूर देंगे इ करने हैं, फ़स्स अन्हे करना है सकते जाने करना भी politो करना है, अरो जाने हुआनल कोगने प्रेंगे, वो ज़रूर ग। झाल झाल